नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चेनल लॉईजी में और आज हम सभी लोग कवर करने वाले हैं Agreement and Contract में Difference, करार और समविदा, समविदा को अनुबंद भी का जाता है तो आज हम लोग कवर करेंगे करार याने Agreement में और अनुबंद में, अनुबंद याने Contract में क्या अंतर होता है Indian Contractate के अलावा ये Civil Judge के Examination में LLB की परिक्षाओं में पूछे जाना वाला बहुत महत्रून प्रशन है और यहाँ पर हम कवर करेंगे Distinction याने अंतर कवर करेंगे Between the Contract Contract को अनुबंद भी कहा गया है, अनुबंद और इसी को समविदा भी कहा गया है, समविदा और करार में अंतर, समविदा और Agreement को कहा जाता है करार, तो आज इसके बीच का Difference हम लोग कवर करने माले है तो सबसे पहले यहाँ पर Basis याने किन आधारों पर Difference कया गया उसको समझेंगे और Contract याने समविदा और इधर हम लोग कवर करेंगे समविदा और इधर हम लोग कवर करेंगे करार तो करार और समीधा में क्या अंतर होता है मैं तरो ही आईए स्टार्ट करते हैं तो पहला पॉइंट आप देखें सबसे पहले definition की हम बात करें तो definition जो दोनों की है वो Indian contractor act में बताई गई है सबसे पहले contract is an agreement enforceable by law तो सबसे पहले बाद यह कहीगी, जो contract होता है, जो अनुबंद होता है, वह करार होता है, लेकिन एसा करार जो वीधी द्वारा प्रवर्तन ही है, मलब जिसको कानून प्रवर्तन करता है, कानून help करता है, उसे enforce करने में, तो all the agreement enforceable by law are called contract, और यहाँ पर agreement बोलता है, an agreement is every promise, her promise, or set of promise forming the consideration, तो इस प्रकार agreement वो होता है, her promise होता है, every promise और every set of promise forming consideration, यहने, जब promise के अंदर consideration आ जाता है, यहने, जब promise का मतलब होता है, वचन, वचन में जब प्रतीफल आ जाता है, तब जाके वो agreement बनाता है, लेकिन यह फिर भी contract नहीं बन पाता है, दूसरा enforceability, प्रवरतनी इता कि एदि हम बात करें, तो contract में, every contract is enforceable, जितने भी contract होते हैं, वो enforceable होते हैं, बलब कानून द्वारा enforce होते हैं, और यहाँ पर every promise is not enforceable, क्या हर promise, हर वचन enforceable होता है, नहीं होता है, क्या सारे agreement enforceable होते हैं अब जैसे मालीच एक contract killing का agreement हो जाता है, contract killing आप लोग समझते हैं, कि कोई वेक्ति किसी की हत्या करने के लिए agreement करता है, तो यह enforceable नहीं है, enforceable मलब कानून द्वारा वीदी द्वारा परवरतनी नहीं है, तीसरा, inter relationship, दोनों में relationship देखें, तो contract includes agreement, contract के अंदर agreement शामिल होता है लेकिन सारे agreement के अंदर contract include नहीं होता है, agreement does not include contract, agreement के अंदर contract नहीं होता है, यह भी important बात है, चोथा point इसे हम validity की बात करें, वेदता की द्रश्टी से हम बात करें, only legal agreements are called contract, जितने भी legal agreement होते हैं, वो contract हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर an agreement में भी both, legal भी agreement हो सकता है, और illegal agreement भी हो करें, विदिक बात देता में, every contract contains legal obligation, हर contract में legality होती है, इसलिए वो बात दे होता है, लेकिन it is not necessary for every agreement, हर agreement में legal बात देता हो या जरूरी नहीं होता है, अब मैं तो एक example के माध्यम से हम समझते हैं, contract और agreement में, मान लीजे कि दो लोगों ने आपस में कनुबंद किया, कि हम दोनों चोरी करेंगे, या जुवा सकता खेलेंगे, जो भी पेसा आएगा बराबर बाटेंगे, अब यह agreement हो सकता है, लेकिन कानून द्वारा enforceable नहीं है, तो यह contract नहीं है, और एक दूसरा उधरन देखें, एक employer ने कि employee को अपने आपर employment में रखा है, और employer ने यह promise किया है, कि आप मैने भर तक मेरे या इतना काम करेंगे, तो मैं आपको इतने रुपे salary दूँगा, तो यह जो contract है, यह agreement जो ही contract हो सकता है, क्योंकि यह यहाँ पर किसी व्यक्ति क्यां काम करना, employment रखना, यह legal है, इसमें enforceability होती है, तो यह में तोरो difference between agreement and contract, I hope you enjoyed this lecture, Indian contract के एसी प्रका